Hello दोस्तों, welcome back to the channel. उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा अच्छे होंगे। और इस महीने जो लॉन्च होने वाला है ना वो है kia sonet facelift, जिसके लिए हर कोई काफी ज्यादा एक्साइटेड है। ऑलरेडी किया मोटर्स ने इसका फर्स्ट टीजर शेयर कर दिया था, then एक सेकंड टीजर शेयर किया था जिसके अंदर इसका हमें रियर प्रोफाइल रिवील हो गया था। बट आप लोग इतनी से अपडेट से खुश कहां होते हो? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा kia sonet facelift का brochure डिटेल, जिसके अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा इसके Engine, साथ ही ट्रांसमिशन ऑप्शन, कलर ऑप्शंस कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से नए फीचर्स यहां पर आने वाले हैं, साथ ही अलॉयज का डिजाइन कैसा होने वाला है, सीट्स डिजाइन कैसे कैसे होंगे, हर एक चीज डिस्कस करूंगा, क्योंकि इसका जो brochure है ना वो लीक हो चुका है। सो सारे डिटेल मैं आपको नई अपडेटेड और ऑफिशियल देने वाला हूं, क्योंकि brochure डिटेल इसके पूरी तरीके से लीक हो चुका है लॉन्च से पहले ही। सो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोगों को बेटर क्लैरिटी आ पाए about new Kia Sonet facelift. So दोस्तों ये जो डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं, साथ ही जो इमेजेस यहां पर शोकेस कर रहा हूं ना, इसका क्रेडिट जाता है आदि जोन यूट्यूब चैनल को, जिनके पास ये डिटेल्स थी और उन्होंने हम लोगों के साथ शेयर किया। साथ ही अगर हम बात करें सबसे पहले इसके Engine के बारे में, तो Engine यहां पर एग्जैक्टली सेम मिलने वाला है जो कि हमें पहले मिला करते थे, यानी कि 1.0 लीटर का TGDI petrol engine जो प्रोड्यूस करता है 88 किलोवाट की पावर एंड 172 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। साथ ही इसके बाद हमें मिलेगा पेट्रोल में 1.2 लीटर का advance smart stream petrol engine जो प्रोड्यूस करता है 61 किलोवाट की पावर और 150 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। साथ ही डीजल Engine की अगर हम बात करें तो वहां पर आपको 1.5 लीटर का डीजल Engine मिलेगा जो प्रोड्यूस करता है 85 किलोवाट की पावर एंड 250 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। सो दोस्तों ये तो बात हो गई इसके Engine ऑप्शंस की। अब बात आती है इसके ट्रांसमिशन ऑप्शन की। अब ट्रांसमिशन ऑप्शन की सबसे पहले हम बात करेंगे 1.2 लीटर स्मार्ट स्ट्रीम की। यहां पर आपको सिर्फ 5 स्पीड मैनुअल ऑप्शन मिलने वाला है, ऑटोमेटिक ऑप्शन यहां पर अवेलेबल नहीं मिलेगा। Then आता है TGDI 1.0 लीटर पेट्रोल Engine जो कि सबका फेवरेट है क्योंकि काफी ज्यादा पावर ये जनरेट करता है। तो यहां पर आपको 6 स्पीड IMT and 7 speed DCT available मिलेगा। Then अगर हम बात करें डीजल की तो यहां पर सबसे ज्यादा चॉइस है आपके पास, यानी कि आपके पास यहां पर 6 स्पीड मैनुअल है, 6 स्पीड IMT है एंड 6 स्पीड AT, ये तीनों ऑप्शंस आपको यहां पर अवेलेबल मिल जाएंगे। दोस्तों अब बात आती है वेरिएंट्स के बारे में। वेरिएंट्स की अगर मैं बात करूं तो यहां पर हमें सेम वेरिएंट्स मिलने वाले हैं, HTE, then HTK, HTK plus, HTX, HTX plus and GT। दोस्तों अब दोस्तों अब बात आती है वेरिएंट्स के बारे में। यहां पर जो अब आपको वेरिएंट्स मिलने वाले हैं वो है HTE, HTK, then HTK plus, then HTX, HTX plus, GTX plus and X line. तो ये सारे वेरिएंट्स आपको यहां पर मिलने वाले हैं। बट अब बात आती है कि किस वेरिएंट के साथ कौन सा Engine ऑप्शन आपको अवेलेबल मिलने वाला है। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें HTE variant की, तो यहां पर आपको 1.2 लीटर का स्मार्ट स्ट्रीम, अ, 5 स्पीड मैनुअल के साथ में मिलेगा। Then diesel का आपको 6 स्पीड मैनुअल के साथ में मिल जाएगा। HTK भी आपको सेम Engine ऑप्शंस के साथ में मिलेगा।
HTK प्लस के अंदर आपको एक Engine यहाँ पर ऐड हो जाएगा जो कि है, अ, ट-, 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल Engine. तो अगर आपको टर्बो पेट्रोल Engine लेना है तो आपके पास ऑप्शन शुरू होता है फ्रॉम द HTK प्लस। यहां पर भी आपको 6 स्पीड IMT मिलेगा। देन अगर बात करें मोर Engine ऑप्शंस की, मोर ट्रांसमिशन ऑप्शन की, तो HTX is the, uh, variant जहां पर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहां पर आपको मिलेगा, अ, TGDI का 6 स्पीड IMT, 7 स्पीड DCT। देन यहां पर आपको, अ, डीजल के अंदर 3 ऑप्शंस मिल जाएंगे, 6 स्पीड मैनुअल, 6 स्पीड IMT एंड 6 स्पीड AT। ये सारे ऑप्शंस आपको यहां पर मिल जाएंगे। देन HTX प्लस की बात करें तो यहां पर आपको 6 स्पीड IMT टर्बो पेट्रोल के साथ में, अ, डीजल के साथ में मैनुअल ट्रांसमिशन और डीजल के साथ में IMT ये अवेलेबल मिलेगा। GTX प्लस के अंदर आपको मिलेगा TGDI का 7 स्पीड DCT, देन डीजल का AT ऑप्शन। एक्स लाइन की अगर बात करें तो वो भी सेम है, TGDI 7 स्पीड DCT और डीजल का 6 स्पीड AT। तो ये हो गए सारे ही engine option according to the variant के किस वेरिएंट के साथ में आपको कौन सा Engine ऑप्शन मिलने वाला है। दोस्तों अब बात आती है कलर ऑप्शंस की, और इस बार ना एक कलर एक्स्ट्रा इंट्रोड्यूस किया गया with the all new Kia Sonet facelift. So यहां पर आपको अगर हम बात करें मोनोटोन ऑप्शंस की तो टोटल 8 मोनोटोन ऑप्शंस आपको यहां पर मिलने वाले हैं। और यहां पर आपको glacier white pearl, then sparkling silver, gravity grey, aurora black pearl, intense red, imperial blue and clear white, ये ऑप्शंस आपको यहां पर मिल रहे हैं। देन एक जो कलर ऑप्शन एक्स्ट्रा है वो है प्यूटर ऑलिव कलर, जो कि नया इंट्रोड्यूस किया गया। तो होल टोटल आपको 8 कलर ऑप्शंस मोनोटोन के अंदर मिल रहे हैं। देन डुअल टोन के अंदर आपको यहां पर अवेलेबल मिल रहा है intense red, uh, with aurora bulk, uh, black pearl, then glacier white pearl with aurora black pearl. तो ये दो कलर ऑप्शंस यहां पर आपको मिल जाएंगे। देन एक आपको एक्सक्लूसिव मिलता है मैट ग्रेफाइट, जो कि हमने सेल्टॉस के अंदर ऑलरेडी देखा है, तो वो आपको सिर्फ एक्स लाइन के साथ में अवेलेबल मिलेगा, किसी और ऑप्शन के साथ में अवेलेबल नहीं मिलेगा। तो ये तो बात हो गई इसके कलर ऑप्शंस के बारे में। दोस्तों अब बात आती है अलॉयज के डिजाइन की, कि आपको कौन-कौन से अलॉयज के डिजाइन यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि जो स्टील व्हील्स हैं वो तो हमें लो वेरिएंट्स के अंदर मिलेंगे, उसका आप डिजाइन भी यहाँ पर देख सकते हो, brochure के अंदर पूरी तरीके से लीक है। आर फिफ्टीन इंचेस का steel wheel with full covers, तो ये लो वेरिएंट्स के साथ में मिलेगा। वो मैं आगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर आपको बताऊंगा कि कौन से ट्रिम के अंदर आपको कौन-कौन से फीचर्स मिल जाएंगे, वो एक अलग वीडियोस में आप लोगों के लिए लेकर आने वाला हूँ। उसके बाद में, अ, 16 इंचेस का डुअल टोन स्टाइल्ड व्हील्स भी यहाँ पर ऑप्शन है इस बार। उसके बाद में 16 इंचेस के क्रिस्टल कट अलॉयज व्हील, अलॉय व्हील्स, उसका भी आप डिजाइन देख सकते हैं। देन यहाँ पर 16 इंचेस के sporty crystal cut alloy wheels, वो भी यहाँ पर अलग से यहाँ पर मिल रहे हैं। तो टोटल होल टोटल हमारे पास 3 अलॉय व्हील्स के डिजाइन आप लगा सकते हो। सो होल टोटल हमा-, सो होल टोटल हमारे पास 2 अलॉय व्हील्स के डिजाइन हैं, देन एक स्टील व्हील का ऑप्शन है और एक सीट अपहोल्स्ट्री अगर आप यहाँ पर देखेंगे, नोटिस करेंगे तो एक्स लाइन के अंदर हमें जो कि top of the line variant होने वाला है। Sage green leatherette seat with all black interior मिलेगा, जिसके अंदर हमें एक्सक्लूसिव सेज ग्रीन इंसर्ट्स मिल जाएंगे। Then अगर हम बात करें जीटी लाइन की, तो वहां पर हमें ब्लैक लेदरीट सीट्स मिलेगी, जिसके ऊपर ऑल ब्लैक इंटीरियर और व्हाइट इंसर्ट्स मिल जाएंगे। टेक लाइन के अंदर भी ऑप्शंस हैं, जैसे कि ब्लैक एंड ब्राउन के लेदरेट सीट्स मिलेंगे, जिसके साथ में all black interior with premium brown inserts मिल जाएंगे। Then एक और ऑप्शन मिलता है black and beige semi leatherette seats with all black and beige dual tone interiors, then semi leatherette seats with all black interior. तो टेक लाइन के अंदर हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं इंटीरियर के विद the seat upholstery, और ये डिपेंड करेगा अकॉर्डिंग टू the variant कि आप कौन सा चूज कर रहे हैं। यानी कि लो वेरिएंट्स के अंदर हमें मिलेंगे सेमी लेदरेट सीट्स, then और अगर आप ऊपर की तरफ जाते जाएंगे तो और ज्यादा इंप्रूवमेंट होती जाएगी इंटीरियर में और कलर स्कीम उसके अकॉर्डिंग होगी। दोस्तों अब बात आती है कि कौन-कौन से फीचर्स हमें अब नए यहां पर देखने के लिए मिल रहे हैं with the all new Kia Sonet facelift. दोस्तों मैं वही सिर्फ डिटेल्स आपको बता रहा हूं जितना brochure लीक हुआ है और पता चला है। हालांकि और भी फर्दर, अ, फीचर्स होंगे जो कि अभी हमें देखने के लिए नहीं मिले हैं, तो फाइनल जब brochure आ जाएगा वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। For but for the time being जो अभी डिटेल्स सामने आई मैं आपको सिर्फ वो बता रहा हूँ। तो नए अपडेट्स की अगर मैं बात करूं तो हमें यहाँ पर ना रियर डिस्क ब्रेक्स देखने के लिए मिलेगी विद the higher variants, साथ ही ट्रैक्शन मोड्स मिल जाएंगे ऑटोमेटिक वेरिएंट्स के साथ में, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी इस बार मिल रहे हैं, साथ ही इलेक्ट्रिक ड्राइवर सीट मिलेगी जो कि फोर वे एडजस्टेबल होगी, and 360 degree camera with blind, uh, view monitor जो कि क्लस्टर मीटर के अंदर शोकेस करेगा। उसके बाद में, uh, ADAS लेवल 1 फीचर्स यहां पर आ जाएंगे, जिसके अंदर हमें 8 फीचर्स यहां पर, uh, मिल रहे हैं। तो कौन-कौन से हैं वो फीचर्स वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। Forward collision warning, forward lane avoidance, forward, forward collision warning, forward collision avoidance car के लिए, then pedestrian के लिए एंड साइकिलिस्ट के लिए, साथ ही lane keep assist, lane follow assist, lane departure warning, high beam assist, driver attention warning, leading vehicle departure alert. तो ये सारे फीचर्स हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाले हैं with the all new Kia Sonet facelift. और मेरे हिसाब से जो ये ADAS फीचर्स होंगे वो जीटी, अ, लाइन और एक्स लाइन के साथ ही रहने वाले हैं, क्योंकि हमने ये सेम चीज़ सेल्टॉस के साथ में भी देखी है। और ये सारे डिटेल्स थी जो कि, अ, रिवील हो गई हैं अबाउट the, यानी कि लीक हो गई हैं about the all new Kia Sonet facelift. और इसका जो ग्लोबल डेब्यू है वो 14 दिसंबर 2023 को है। उसके बाद हम आप लोगों के साथ इसका डिटेल्स भी शेयर कर देंगे और नेक्स्ट वीडियोस के अंदर हम आप लोगों के साथ इसके जो वेरिएंट्स वाइज डिटेल्स हैं, फीचर्स हैं, वो भी शेयर करने वाले हैं। सो दोस्तों आपको ये अपडेट कैसा लगा, किया सोनेट नई आपको कैसी लग रही है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।